हेलो फ्रेंड्स, आज हम BEGLA 137 language through literature subject का सैम्पल क्वेश्चन आंसर करेंगे, जो कि एग्ज़ाम के लिए बहुत ही यूज़फुल और इम्पॉर्टेंट होगा। यह सब्जेक्ट IGNOU यूनिवर्सिटी के बीए के स्टूडेंट्स के लिए है और ये पार्ट टू है। तो आपको ये मैक्सिमम मार्क्स इसमें हंड्रेड मार्क्स है, थ्री आवर्स आपको मिलेंगे आंसर्स देने के लिए। तो जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, वो आमतौर पे पैसेज बेस्ड आता है या कुछ लाइनें दे देते हैं वगैरह, इस तरीके से देते हैं। तो जैसे इसमें भी लिखा है, read the whole of the poem baby running barefoot by D H Lawrence given below and try to answer the questions given below. तो ये कुछ लाइनें दी हुई हैं, इसको आप पढ़ेंगे, उसके बेस पे कुछ इन्होंने क्वेश्चंस बनाए हुए नीचे और फिर आपको आंसर्स देने हैं। तो जैसे लिखा हुआ है, when the white feet of the baby beat across the grass, the little white feet nod like white flowers in a wind, they poise and run like puffs of wind that pass over water where the weeds are thin. तो कहने का मतलब है, इसमें लिखा है जब जो बच्चा है उसके सफ़ेद जो पैर हैं घास पर टकराते थे तो छोटे सफ़ेद पैर हवा में सफ़ेद फूलों की तरह हिलते हैं, ठीक है, और वे हवा के झोंकों की तरह चलते और चलते रहते हैं, पानी के ऊपर जहाँ खरपतवार पतले हो जाते हैं। तो ये सब इसमें कुछ लिखा हुआ है। आगे लिखा हुआ है, and the sight of their white playing in the grass in winsome as a robin song so fluttering और like two butterflies that settle on a glass cup for a moment, soft little wing beats uttering, and I wish that the baby would take across here to me. आगे लिखा हुआ है कि पानी के ऊपर जहाँ खरपतवार जो है थिन हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं, और उनके सफ़ेद बालों को घास में खेलते हुए देखना रॉबिन के गाने की तरह दिलकश है, इतना फड़फड़ा रहा है, या दो तितलियों की तरह जो एक गिलास पर बैठती है, कप एक क्षण के लिए धीरे धीरे छोटे पंख फड़फड़ाने लगते हैं। और मैं चाहता हूँ कि बच्चा यहाँ से जो है निपट ले मेरे लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट लिखा हुआ है, like a wind shadow running on a pond so she could stand with two little bare white feet upon my knee, and I could feel her feet in either hand, cool as buds in morning hours or firm and silk as a young peon-, peony flowers. तो लिखा हुआ है रनिंग ऑन ए पॉन्ड, तो शेडो यानी छाया, जैसे तालाब पर हवा की छाया चल रही हो ताकि वो स्टैंड यानी खड़ी रह सके, ठीक है। With two little bare white feet upon my knee, मेरे घुटनों पर दो छोटे नंगे सफ़ेद पैर, और मैं उसके पैरों को दोनों हाथों में महसूस कर सकता था। तो इस तरह की कुछ लिखी हुई हैं चीज़ें। उसके नीचे फिर क्वेश्चन आपको बना रखा है, जैसे पहला क्वेश्चन है what is the picture that comes to your mind, वो कौन सी क्या पिक्चर है जो आती है आपके माइंड में when you read the poem, जब आप इस पोएम को पढ़ते हो। ठीक है, तो इसमें आंसर जो आपका आएगा वो आएगा baby running on the grass, एक बच्चा है जो दौड़ रहा है ग्रास पर, and the movements of its feet, और उसके जो मूवमेंट्स हैं, उसके जो मूवमेंट्स हैं, गतिविधियां जो हैं उसके पाँव की। ठीक है, तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है make a list of the similes used by the poet. तो फिगर ऑफ स्पीच इसमें सिमिली को कैसे यूज़ किया है लेखक द्वारा, उसकी लिस्ट आपको बनानी है। तो जैसे the little white feet nod like white flowers in a wind, तो जहाँ पे भी लाइक आएगा या फिर एज वर्ड आएगा वो सिमिली वाले सेंटेंसेस होंगे। जैसे यहाँ पे देखो लाइक आ रहा है, यहाँ पे भी लाइक आ रहा है, तो जहाँ पे लाइक लाइक आएगा वो सिमिली वाले सेंटेंस होंगे, तो आप लिस्ट उसकी बना सकते हैं। जैसे एज आ रहा है, एज आ रहा है, ठीक है, उसी तरीके से देखो यहाँ पे एज आ रहा है, तो जितने भी एज और लाइक वाले सेंटेंस होंगे तो वो सारे सिमिली वाले लिस्ट में आ जाएंगे। ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से क्वेश्चंस इसमें करने हैं आपको। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है given below is an extract from a popular story with some words missing, read it through and try to get the gist of it, answer the question given after the extract, then try to fill in the blanks with words indicating personal references and demonstrative references. तो इसमें एक पूरा एक पैराग्राफ दिया हुआ है और उसमें कुछ मिसिंग वर्ड्स हैं वो आपको फिल करने हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है my aunt will be down presently, Mister Nettle said, a self possessed young lady of 15. In the meantime, अब यहाँ पे क्या है, you must put up with me. फिर इसी तरह से the the Framton Nuttel endeavoured to say the endeavoured to say the correct something to flatter the. तो इस तरीके से आपको इसमें आंसर्स भरने हैं। ठीक है, नेक्स्ट दे रखा है डिसाइड करो which of the conjunctions and sentence connectives you have studied so far would be most appropriate. वो सबसे ज़्यादा उचित कौन सा इसमें जो है कंजक्शंस यूज़ होगा। तो जैसे फर्स्ट है students are very keen to take part in political, जो स्टूडेंट्स है बहुत ज़्यादा इच्छुक हैं लेने के पार्ट इन पॉलिटिकल डिस्कशंस में and participate in the country's development. In many countries they have become the most vocal section of society. तो यहाँ पे एंड भी आ सकता है और इनफैक्ट यानी वास्तव में भी आ सकता है। नेक्स्ट है society now accepts the social responsibilities of the university. हालांकि हाउ एवर सम पीपल, कुछ लोग जो है स्टिल अभी भी सोचते हैं that student should stand aside, उनको खड़े होना चाहिए साइड में from the rest of society. Earlier a university education led to an overall development of the individual, nowadays it is highly specialized.
तो इसके अंदर आपको बट भरना है। मतलब कहने का मतलब इसमें जो भी आपको अप्रोप्रिएट कंजक्शंस लगे वो आप इसमें फिल कर सकते हैं आपके हिसाब से जो भी आता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the style in writing can be defined as the way, the style in writing can be defined as the way a writer writes, discuss करो। यानी जो लेखन है, जो राइटिंग है, लेखन में शैली को लेखक के, कहने का मतलब लेखन में शैली को लेखक के लिखने के तरीके के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, उस पर आपको चर्चा करनी है। तो द स्टाइल इन राइटिंग, जो स्टाइल है, जो शैली है लिखने में, कैन बी डिफाइन, उसको डिफाइन किया जा सकता है as the way a writer write, जिस उस तरीके से जिस तरीके से लेखक जो है लिखता है। It is the technique that individual, it is the technique that an individual author uses in his writing. कहीं ना कहीं यह वह तकनीक है जिसका उपयोग एक व्यक्तिगत, एक व्यक्तिगत लेखन, लेखक अपने लेखन में करता है। It varies from author to author, ये वेरी करता है फ्रॉम ऑथर टू ऑथर, मतलब लेखक लेखक पे डिपेंड करता है, निर्भर करता है। अपॉन वंस सिंटैक्स, जो वाक्य विन्यास होता है ना सिंटैक्स, उस पर डिपेंड करता है, वर्ड चॉइस पे करता है, टोन पे करता है। It can also be described as a voice that readers जो है वो लिसन करता है, सुनता है, व्हेन दे रीड, जब वो पढ़ते हैं the work of a writer. Types of style की बात करें तो there are four basic literary styles used होते हैं राइटिंग में। These styles distinguish the works of different authors, one from author one from another, एक दूसरे से। Here are four styles of writing, यहाँ पे चार जो हैं आपको स्टाइल्स ऑफ राइटिंग मिलती हैं, वो कौन कौन सी है वो देखते हैं। तो एक है एक्सपोजिटरी और आर्गुमेंटेटिव स्टाइल्स, यानी कि व्याख्यात्मक और तर्कपूर्ण जो स्टाइल होते हैं। Expository writing style is a subject oriented style होता है, एक विषय प्रधान शैली है। The focus of the writer in this type of writing, जो फोकस होता है राइटर का, लिखने वाले का, in this type of writing, इस तरह के राइटिंग स्टाइल में, इज टू टेल, वो बताना होता है रीडर्स, पढ़ने वालों को, पाठकों को, अबाउट ए स्पेसिफिक सब्जेक्ट, कोई खास जो है विषय, विशिष्ट विषय और या topic. And in the end, और अंत में द ऑथर जो है leaves out his own opinion, और वो अंत में जो ऑथर है वो छोड़ता है अपनी खुद की ओपिनियन, विचारधारा अबाउट दैट टॉपिक, उस टॉपिक के बारे में। नेक्स्ट है डिस्क्रिप्टिव स्टाइल, इसमें है वर्णात्मक स्टाइल जो है शैली है। In descriptive writing style the author focus करता है ऑन डिस्क्राइबिंग करते हुए इवेंट को, कैरेक्टर को, चरित्र को, प्लेस को इन डिटेल में। समटाइम्स कभी कभी डिस्क्रिप्टिव राइटिंग स्टाइल जो है इस पोइटिक होती है इन नेचर, ठीक है, पोइटिक उसमें होती है, मतलब एक काव्यात्मक नेचर में होती है, वेयर जहाँ ऑथर जो है specific an event, an object और a thing rather than merely giving info, केवल इंफॉर्मेशन ना दे के वो किसी इवेंट के स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के किसी ऑफिस या थिंग के ऑफिस, uh, के विषय में बात करता है।
About an event that has happened, जो भी हुई है घटना उसके बारे में ना दे करके किसी स्पेसिफिक या इवेंट ऑब्जेक्ट के बारे में बताता है। Usually the descriptions incorporate sensory details, तो कहीं ना कहीं आमतौर पर विवरणन में जो है ना आपको जो है इनकॉर्पोरेट सेंसरी शामिल आपको दिखाई देता है। परसुएसिव स्टाइल में प्रभावपूर्ण स्टाइल होती है ये परसुएसिव, परसुएसिव स्टाइल। और writing is a category of writing in which, जिसमें राइटर जो है ट्राई करता है टू गिव, देने के रीजंस, कारण and justification to make the readers believe, वो पढ़ने वालों को विश्वास दिलाता है इस पॉइंट ऑफ व्यू, अपने विचारों को विश्वास दिलाता है। Persuasive style aims to persuade and convince the reader, कहीं ना कहीं इस स्टाइल में वो दर्श रीडर्स को जो है मनाता है, उनको कन्विंस करता है पाठकों को। नैरेटिव स्टाइल जो होता है वो मतलब एक कथा, वाणी कथा के सेंस में ये स्टाइल होता है। Narrative writing style is a type of writing wherein the writer जो है नरेट करता है स्टोरी, किसी कहानी को वो नरेट करता है, सुनाता है। इट इंक्लूड्स, इसमें शामिल है short stories, novels, novels, biographies and poetry वगैरह, ठीक है। तो इस तरीके से ये चार तरह की जो है स्टाइल्स होती हैं, ठीक है। तो इस, इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट जैसे ये क्वेश्चन आ रखा है, help the speaker of the following to put across his uncertain opinion and desire more tentatively, tentatively than he has put them down in the given sentences. तो जैसे ये लिखा हुआ आई थिंक, मैं सोचता हूँ लेटर जो है विल अराइव, पहुँचेगा नेक्स्ट वीक, अगले सप्ताह। तो आपको लिखना आई शुड थिंक, मैं सो, मुझे सोचना चाहिए letter will arrive next week. I think she is wrong, मैं सोचता हूँ कि वो गलत है, तो आप इसको लिखेंगे आई शुड या आई वुड, मैं सोचता हूँ she is wrong. It seems his ideas are half baked, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जो उसके विचार आइडियाज़ हैं हाफ बेक्ड हैं। इट वुड सीम, आप लिखेंगे it would seem his ideas are half baked. I say he is mistaken, मैं कहता हूँ उसने गलती की हुई, I should say he is mistaken. Do you think it will rain, I say not. Do you think it will rain, I should say not. Should लगा के आपको यूज़ करना है। What is she going to do now, I can not say. What she is going to do now, I would rather not say. तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चंस के आंसर्स लिखने हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये समझ में आया होगा। इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो आप ज़रूर वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें फ्रेंड्स।